नमस्कार दोस्तों मैं हो प्रजेस सिंग और आप देख रहे हैं लाइव उत्तरप्रदेश भारतों मेंमार की सेनों ने मरिपूर, नागालैंड और असम में सक्री विभिन उग्रवादी समुग को निशाना बनाते हुए उनके कई ठीकानों को तबाह कर दिया है इन में कमतापुर लिबरेशन और्गनाजेशन, एनसेन खापलान, उल्फा और नेशनल डेमोकरिटिक फ्रेंट आफ बोडो लैंड के ठीकाने शामिल हैं इसके अलावा सत्तर से ज़्यादा उग्रवादियों को दबोच लिया गया है देखिए हमारी एक खास सिपोर्ट अभियान की सफलता पूर्वक समापती के बाद रक्षा सूत्रों ने बताया कि ऑपरेशन संस्टाइंड दो का पहला चरण भारत मैमार सीमा पर तीन महिने पहले चलाय गया था इस दोरान पूर्वत्तर के उग्रवादी गिरोहुक के कई ठीकानों को नश्ट कर दिया गया था मैमार भारत के रणनीतिक परोसियों में से एक है और उग्रवाद प्रभावित मडिपूर ता नागालेंड सहित पूर्वत्तर राज्यों से इसकी 1640 किलोमीटर लंबी सीमा लगती है भारत सीमा रक्षा के लिए दोनों से देशों की सेनाओं के बीद गहरे समन्वे पर सूत्रों ने बताया कि ऑपरेशन संसाइन 2 के दोरान उग्रवादी समुवों के शिवरों को नश्ट करने के लिए दोनों देशों की सेनाओं ने एक दूसरे को सहयो किया था सूत्रों ने बताया कि दोनों देश खूफिया सूचना और जमीनी स्थिती के आधार पर अभियान का अगला चरण भी चुरू कर सकते हैं अभियान भारती सेना के साथ ही असम राइफल्स के जवान भी शामिल थे इससे पहले 22 से 26 फरवरी तक ऑपरेशन संशाइन एक चला गया था तब भारती सेना ने अपनी सीमा में अराकान उग्रवादी समू के खिलाफ एक्शन लिया था ऐसी खबरों के लिए बने रही है हमारे साथ लाए उत्तरप्रदेश लखनव